Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम Bihar Daroga का सतवां वीडियो स्टार्ट करेंगे। इससे पहले यदि आप छः वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, उसके बाद सतवां वीडियो आप देखिए। और बात करते हैं सतवां number video, first number question में क्या कह रहा है। करा किस अखबार या पत्रिका ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पायनियर। कौन है? पायनियर है। तो बात करते हैं वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को 1878 ईस्वी में लॉर्ड लिटन के शासनकाल में पारित किया गया था और इस एक्ट को पायनियर पत्रिका ने ही समर्थन किया था। और इस एक्ट को यानी कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को लॉर्ड रिपन के शासनकाल में निरस्त किया था। लागू रिपन अथी लागू लिटन और समाप्त रिपन के शासनकाल में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किसके शासनकाल के दौरान घटी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वारेन हेस्टिंग्स। वारेन हेस्टिंग्स। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की बात करें तो सत्रह सौ पचहत्तर, सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बेरासी, सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बेरासी तक हुई थी। और इस समय जो गवर्नर थे वारेन हेस्टिंग्स थे। इस समय गवर्नर कौन थे? वारेन हेस्टिंग्स थे। और प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की बात करें तो ये जो समाप्ति हुआ था सालावाई के संधि के तहत समाप्त किया गया था। और सालावाई के जो संधि हुआ था सत्रह सौ बेरासी में हुआ था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि उस्ताद मंसूर किसके दरबार में प्रमुख चित्रकार थे? तो इसका सही आंसर जहांगीर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जहांगीर की बात करेंगे तो जहांगीर के शासनकाल को मुगल काल का यानी कि चित्रकला का यानी कि स्वर्ण काल कहा जाता है। चित्रकला का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है? तो जहांगीर के शासनकाल को। और अकबर की बात करेंगे तो हिंदी साहित्य के स्वर्ण काल कहा जाता है अकबर के काल को। और बात करेंगे शाहजहां के, तो शाहजहां के काल को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा जाता है। यानी कि शाहजहां के समय में क्या हुआ था, तो इसके समय में बड़े-बड़े इमारत, बड़े-बड़े बिल्डिंग शाहजहां के शासनकाल में बना था। और बात करते हैं जहांगीर की, तो जहांगीर के दरबार में रहने वाले प्रमुख चित्रकार उस्ताद मंसूर, आगा खां रजा और अबुल हसन और मोहम्मद नासिर, ये सब व्यक्ति थे। क्वेश्चन पूछेगा कि जहांगीर के शासनकाल में, या कहेगा जहांगीर के दरबार में रहने वाले प्रमुख चित्रकार कौन थे, तो कहेंगे उस्ताद मंसूर, आगा रजा, अबुल हसन, मोहम्मद नासिर, ये सब जहांगीर के दरबार में रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि द्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादन कौन थे, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, माधवाचार्य। अब माधवाचार्य की बात करेंगे तो द्वैताद्वैत सिद्धांत के प्रतिपादक माधवाचार्य थे। ये ब्राह्मण संप्रदाय के अनुयायी थे। तो हम कुछ सिद्धांत और प्रतिपादक की बात कर लेते हैं। जैसे कहेगा द्वैताद्वैतवाद तो निम्बार्काचार्य, उसके बाद बोलेगा कि विशिष्ट द्वैतावाद तो रामानुजाचार्य, कहेगा अद्वैतावाद तो शंकराचार्य। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि दीवाने कोही विभाग की स्थापना किस शासक ने की थी। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक ने दीवाने कोही विभाग के स्थापना किए थे। और बात करते हैं, और जो दीवाने कोही विभाग था ये एक कृषि विभाग था। क्या था? कृषि विभाग था। बात करते हैं कुछ और विभाग के, तो जिस प्रकार से दीवाने कोही कृषि विभाग था, मोहम्मद बिन तुगलक स्थापित किया था, उसी प्रकार से दीवाने अर्ज सैन्य विभाग है जो बलबन के द्वारा स्थापित किया गया था। और फिर दीवाने बंदगान फिरोज शाह तुगलक, दीवाने खैरात फिरोज शाह तुगलक, दीवाने इश्तियाक फिरोज शाह तुगलक, और उसके बाद दीवाने मुस्तखराज ये वित्त विभाग था, मोहम्मद यानी कि जो वित्त विभाग था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा स्थापित किया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है चंदावर का युद्ध युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ चौरानवे में इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बात करते हैं चंदावर की, तो चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गौरी तथा जयचंद के बीच हुआ था, जिसमें गौरी विजय हुई।
और इसमें हम देखिए अभी हिस्ट्री के तीन वीडियो अपलोड किए हैं, जिसमें हम मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गजनबी और मोहम्मद गौरी हम तीनों को समाप्त किए हैं। यदि आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। उसके बाद आपको कभी भी इस तीनों से कभी छूटेगा नहीं क्वेश्चन, वो भी कहानी के रूप में बताया हुआ है। यदि आपको कहानी सुनना है, यदि आपको डिटेल से पढ़ना है तो अभी जाइए RSS Teaching center के प्लेलिस्ट में जाके देखिए। तो चंदावर की बात कहा तो ग्यारह सौ चौरानवे में, यानी कि ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गौरी और किसके बीच हुआ था, तो कहेंगे कि जयचंद के बीच हुआ था, जिसमें जयचंद हार गया था। और इसमें दो और युद्ध हुआ था, तराइन के प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी, इसमें पृथ्वीराज चौहान जीत गया था, मोहम्मद गौरी हार गया था। दूसरा में हुआ था कि मोहम्मद गौरी जीत गया था और पृथ्वीराज चौहान हार गया था। इसका हम कहानी बताए थे कि प्रथम युद्ध तो जीत गया मोहम्मद अथी पृथ्वीराज चौहान, तो फिर दूसरा युद्ध का तैयारी नहीं किया था, ये चला गया तो बस अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। वो कहानी जो है बताया हुआ है अच्छी तरीके से, उसमें आप देख सकते हैं जाके। लोहार वंश के संस्थापक निम्नलिखित में कौन था? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, संग्राम राज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, और जो संग्राम राज की बात किया ना कि यानी कि लोहार वंश के संस्थापक, तो बात करते हैं। देखिए उत्पल वंश के बाद कश्मीर में लोहारे वंश शासन किया है। क्वेश्चन पूछेगा कि जो कश्मीर में लोहार वंश शासन जो कर रहा है उसके पहले कौन वंश का था, तो कहेंगे उत्पल वंश। और संग यानी कि लोहार वंश के जो संस्थापक माना जाता है संग्राम राज को माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि किस विद्वान ने बिंदुसार को सोलह राज्यों का विजेता बताया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तारानाथ हो जाएगा। तारानाथ। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी हुआ, जो दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व मगध के गद्दी पर बैठा था। बिंदुसार को किस नाम से जाना जाता है उपनाम, तो कहेंगे अमित्रघात। और बिंदुसार को ही सोलह राज्यों को विजेता बताया, कौन बताया, तारानाथ। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तंजौर में। बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण चोल शासक राज प्रथम ने यानी कि प्रथम ने किया था। और यह मंदिर कहेगा कहाँ है? तो तंजौर में है। तंजौर तमिलनाडु में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है किस बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म दो भाग में बट गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चतुर्था बौद्ध संगीति में बट गया। चतुर्थ बौद्ध संगीति की जो आयोजन हुआ था कुंडल कश्मीर में हुआ था और इस संगीति में बौद्ध धर्म दो भाग में बट गया, एक हीनयान और एक महायान। और इसकी जो अध्यक्षता किया था, चतुर्थी बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किया था वसुमित्र किया था। और प्रथम बौद्ध संगीति की बात करेंगे अजात शत्रु, उसके बाद बात करेंगे दूसरा के कालाशोक और तीसरा के बात करेंगे अशोक और चौथा के बात करेंगे तो कनिष्क। यानी कि याद रखना है अका अक रावा पक, र, र से राजगीर में हुआ था, दूसरा राज रावा ब से दूसरा वैशाली में, और तीसरा राबा प प से पाटलिपुत्रा और चौथा क से कुंडलवन कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जैन धर्म के तीसरे तीर्थकर का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, घोड़ा। क्या था? घोड़ा था। तो हम जैन धर्म के संस्थापक की बात करेंगे तो ऋषभ देव थे। इस धर्म में कुल चौबीस तीर्थकर हुए, जिसमें महावीर अंतिम तीर्थकर थे, जो धर्म यानी कि जैन धर्म के तीर्थ यानी कि जैन धर्म महावीर के बोलेगा तो ये चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थकर कहेंगे। और क्वेश्चन पूछेगा कि तीसरा तीर्थकर कौन थे, तो हम कहेंगे कि जैन धर्म में तीसरा तीर्थकर संभवनाथ थे। और जिनका पर यानी कि जिनका प्रतीक चिन्ह क्या था, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और बात करेंगे यानी कि दूसरा के, तो दूसरा जो थे अजीतनाथ थे, दूसरा अजीतनाथ थे। और तेईसवां कौन थे, तो कहेंगे तेईसवां पारसनाथ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा वेद कन्याओं के जन्म की निंदा करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अथर्ववेद। कौन हो जाएगा? अथर्ववेद। यानी कि अथर्ववेद की बात करेंगे तो अथर्ववेद में जादू टोना, शादी विवाह और सभा तथा समिति के प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है अथर्ववेद में। अथर्ववेद की बात करेंगे तो सबसे बाद का वेद है अथर्ववेद। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सर्वप्रथम भारत पर होने वाला हुनों जो आक्रमण की जानकारी किससे प्राप्त होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, भीतरी स्तंभ लेख से। भीतरी स्तंभ लेख से यानी कि कह सकते हैं कि भारत में होने वाला जो हुन आक्रमण की जानकारी सर्वप्रथम भीतरी स्कंद लेख से प्राप्त होता है और इस स्तंभ लेख का संबंध स्कंदगुप्त से है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या हो जाएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, वैदिक काल में जीवन भर अविवाहित रहने वाली अविवाहित रहने वाली महिला को क्या कहा जाता था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अम्माजू। क्या कहा जाता है? अम्माजू। क्या कहा जाता है? अम्माजू। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? कह रहा है क्वेश्चन में कि किस ग्रह का विशिष्ट गुण उसके चुंबकीय क्षेत्र का होना है। तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बुध। बुध का जो कुछ गुण है इसमें चुंबक क्षेत्र का विशिष्ट गुण दर्शाता है। और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, बुध का कोई उपग्रह नहीं है, बुध और शुक्र का कोई उपग्रह भी नहीं है, याद रखना है। मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है, ठीक है। और वर्तमान में भी शनि ग्रह का सबसे ज़्यादा उपग्रह है, बृहस्पति से भी ज़्यादा शनि का है, ठीक है। बृहस्पति का उनासी है और शनि का बेरासी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किस ज्वालामुखी को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अष्टमबोली ज्वालामुखी। अष्टमबोली ज्वालामुखी को यानी कि क्या कहते हैं? कहेंगे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ। होता क्या है कि देखिए इस ज्वालामुखी से हमेशा गैस निकलते रहता है, जिसके कारण आसपास के जो भाग प्रकाशित रहता है, इसके कारण ही ज्वालामुखी, इसी कारण इस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा देश स्थल रुद्र देश नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, थाईलैंड। बात करते हैं लाओस स्थल रुद्र देश है, उज्बेकिस्तान स्थल रुद्र देश है, कजाकिस्तान रुद्र देश है। तो देखिए सबसे बड़ा जो स्थल रुद्र देश है कजाकिस्तान है, कजाकिस्तान है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि आसवन बांध किस नदी पर स्थित है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नील नदी। कहाँ है नील नदी? नील नदी की बात करेंगे तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में पड़ता है। आसवन बांध नील नदी पर स्थित है। नील नदी का जो उद्गम स्थान है विक्टोरिया झील है। नील नदी विश्व के सबसे लंबी नदी है, जबकि अमेजन विश्व के सबसे चौड़ी नदी है। अमेजन की बात करेगा तो विश्व के चौड़ी नदी कहा जाता है अमेजन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे बाबा बुदन की पहाड़ी। बाबा बुदन की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कर्नाटका में। बाबा बुदन की पहाड़ी कर्नाटका में स्थित है। तो हम बात करेंगे कि जो यानी कि बाबा बुदन की पहाड़ी तथा ब्रह्मगिरी की पहाड़ी दोनों कर्नाटक में स्थित है और ये दोनों धारवाड़ पठार का भाग है। क्वेश्चन पूछेगा किस पठार का भाग है, तो हम कहेंगे धारावाड़ पठार का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि कौन सी नदी कृष्णा की सहायक नदी है? तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर मूसी भी है, कोयना भी है, दूध गंगा भी है। तो एक दो तीन हो जाएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और कुछ नदी की बात करेंगे तो देखिए कृष्णा का जो सहायक नदी है, कृष्णा के जो सहायक नदी है मूसी है, कोयना है, दूध गंगा है, पंचगंगा है, यानी कि घाट प्रभा भी है, और ये सब जो है कृष्णा के सहायक नदी है, कृष्णा के सहायक नदी है। क्वेश्चन पूछेगा कि हुगली की सहायक नदी कौन है? तो हम कहेंगे जलांगी है, जो हुगली के सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून के कारण होती है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम मानसून। दक्षिण पश्चिम मानसून से भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, जो जून से सितंबर माह तक स्टार्टिंग होता है। लगभग भारत में चौहत्तर परसेंट वर्षा होती है इसी मानसून से। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, और लौटता हुआ मानसून से या तो उत्तरी पूर्वी मानसून से भारत के तमिलनाडु में वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कराए पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ कितने भारतीय राज्यों की सीमा साझा करता है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी पाँच का पाँच। और जो पांच राज्य, और क्वेश्चन पूछेगा कि बांग्लादेश के साथ जो भारतीय सीमा साझा करते हैं कितना किलोमीटर का साझा करते हैं, तो हम कहेंगे कि चालीस, यानी कि कहेंगे चार, यानी कि चालीस छियानवे याद रखेंगे, चार हज़ार छियानवे मीटर, सॉरी किलोमीटर, यानी कि चालीस छियानवे किलोमीटर। और बात करेंगे कि बांग्लादेश के जो सीमा साझा करते भारत के पांच राज्यों कौन कौन है, तो हम कहेंगे असम, मिजोरम, पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा। और असम की बात करेंगे तो देखिए असम एक ऐसा राज्य है पूर्वोत्तर में सभी राज्यों से टच, बॉर्डर टच करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत तथा चीन के मध्य मैकमोहन रेखा का निर्धारण कब किया गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौदह। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौदह। और इस जो रेखा का जो निर्धारण किया गया था, भारत और चीन के मध्य में स्थित मैकमोहन रेखा का निर्धारण किया गया था उन्नीस सौ चौदह में, जो उन्नीस सौ चौदह में, और जो कहाँ निर्धारण किया गया था तो शिमला में किया गया था। मैकमोहन रेखा कहेगा कि 1914 में जो किया गया था तो वहाँ कहें मतलब कहाँ पर बैठ के ही निर्धारण किया गया था, तो हम कहेंगे शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है क्या, क्वेश्चन कह रहा है कि शिमला तथा मनाली के क्षेत्र हिमालय के किस श्रेणी के अंतर्गत आता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लघु हिमालय में आएगा। लघु हिमालय की बात करेंगे तो शिमला, कुल्लू, मनाली, मंसूरी आदि लघु हिमालय के अंतर्गत आता है, जबकि हरिद्वार यानी कि देहरादून आदि क्षेत्र शिवालिक के अंतर्गत आता है। लेकिन कुल्लू, मनाली, मंसूरी ऐसा बोलेगा तो हम मारेंगे लघु हिमालय। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, अब की बार डबल स्टार, जय आरएसएस जय बिहार। चला नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। दीनदयाल बंदरगाह किस राज्य में स्थित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गुजरात में है। और बात करेंगे दीनदयाल बंदरगाह है जो भारत के पश्चिम तट गुजरात में यानी कि दीनदयाल बंदरगाह स्थित है। पश्चिम घाट में जैसे में कुछ और बंदरगाह है उसकी हम बातें करेंगे। जैसे में मारवा गोवा बंदरगाह गोवा में है, न्हावा शेवा बंदरगाह महाराष्ट्र मुंबई में है, मंगलुरु बंदरगाह कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत के कुल तटीय सीमा की लंबाई कितनी है, तो इसका सही आंसर इसमें तो दिया हुआ नहीं है, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका जो हो जाएगा एक्यूरेट, जो क्या कर रहा है, भारत के क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत के कुल तटीय भाग की लंबाई कितनी है, तो इसमें तो तट का तो दिया हुआ नहीं है। ऐसे देखिए तटीय का जो लंबाई होता है ना कितना होता है, यानी कि हम कह सकते हैं तटीय का जो लंबाई होता है पचहत्तर सोलह दशमलव फाइव किलोमीटर होता है। कितना होता है, फाइव किलोमीटर होता है, पचहत्तर सोलह दशमलव फाइव किलोमीटर होता है। और हम बात करते हैं और जो ऑप्शन दिया हुआ है तो हम कहेंगे कि भारत की स्थल की कुल सीमा की लंबाई कहेंगे पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर कहेंगे। लेकिन कहेगा कि तटीय की लंबाई तो पचहत्तर यानी कि पचहत्तर सौ सोलह दशमलव फाइव किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कानपुर, कानपुर। और भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान भी कानपुर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन करा है सुरक्षा बल, सीमा सुरक्षा बल की स्थापना किस वर्ष हुआ, यानी कि बीएसएफ की बात कर रहा है तो बीएसएफ के जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था, उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था। और इसका जो मुख्यालय है नई दिल्ली में है। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा, करा पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एजी टेंसले। एजी टेंसले कौन है? एजी टेंसले। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, तारापुर हो जाएगा। तारापुर कहाँ पड़ता है? तो कहेंगे तारापुर महाराष्ट्र में पड़ता है। और तारापुर महाराष्ट्र में पड़ता है, इसकी स्थापना की बात करेंगे तो उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। और, और कुछ जैसे में जो रिएक्टर है, नाभिकीय परमाणु रिएक्टर है, हम उसकी बात करेंगे। जिस प्रकार से रावत भाटा तो पूछेगा कहाँ है, तो राजस्थान में। नरौरा कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। काकरापारा कहाँ है? गुजरात में। कहेगा कहाँ है? कर्नाटक में। कलपक्कम की बात कहेगा तो तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राजाजी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उत्तराखंड। कहाँ है? उत्तराखंड है। कहाँ है? उत्तराखंड। हम बात करेंगे कि इसकी जो स्थापना किया था राजाजी राष्ट्रीय उद्यान की उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था, जो उत्तराखंड में स्थित है। और इसका निर्माण मुख्यतः यानी कि बाघों के संरक्षण हेतु किया गया था। और हम बात करते हैं जैसे में उत्तराखंड में कुछ और यानी कि प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है, जैसे जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, इसके जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था। नंदा देवी की बात करेंगे तो नंदा देवी भी उत्तराखंड में है, उन्नीस सौ बेरासी में स्थापना हुआ था। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे तो ये भी उत्तराखंड में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है कि भारत में वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ अस्सी। उन्नीस सौ अस्सी। एक वन्य जीव कहेगा तो उन्नीस सौ बहत्तर, एक पर्यावरण कहेगा तो उन्नीस सौ छियासी, लेकिन कहा है वन संरक्षण अधिनियम तो इसका सही आंसर उन्नीस सौ अस्सी हो जाएगा। उन्नीस सौ साठ की बात करेंगे तो बी आर ओ की स्थापना उन्नीस सौ साठ में हुआ है। और ओपे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन लॉन्ग हो जाएगा वीडियो, इसलिए थोड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर खाद्य तो रोम हो जाएगा, रोम इटली एक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है क्वेश्चन में नेक्स्ट में कि राजनीति की रपटीली राहें पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी की बात करेंगे तो ये भारत के यानी कि प्रधानमंत्री रह चुके हैं और संसद के तीन दशक पुस्तक के भी लेखक कौन है? अटल बिहारी वाजपेयी। अब राजनीति के रपटीले राहें या संसद के तीन दशक पुस्तक के लेखक अटल बिहारी वाजपेयी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चौबीस अप्रैल। चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है। जबकि विश्व विरासत की बात करेंगे तो अठारह अप्रैल को मनाया जाता है। और सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था राजस्थान के नागौर जिला में स्टार्ट हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत चावल के प्रतिमूल यानी कि प्रतिमूल प्रति किलोग्राम कितना निर्धारित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तीन रुपये प्रति किलोग्राम चावल का मूल्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? जबकि देखिए चावल कहेगा तो तीन रुपये किलो, गेहूं कहेगा तो दो रुपये किलो और मोटा अनाज कहेगा तो एक रुपये किलो मिलता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है राष्ट्रीय आय समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो इसके जो सही आंसर है पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में जो राष्ट्रीय आय का गठन उन्नीस सौ उनचास में किया गया है। और इसकी जो अध्यक्षता किए थे पीसी महान यानी कि पीसी महालनोबिस ने ही किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मानव विकास सूचकांक के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस विषय को सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, जनसंख्या को सम्मिलित नहीं किया जाता है मानव विकास सूचकांक में। और ये जो प्रकाशित करता है, ये जारी करता है, कौन करता है? तो यूएनडीपी जारी करता है। क्वेश्चन पूछेगा कि कौन जारी करता है? तो यूएनडीपी जारी करता है। और इसमें तीन विषयों को शामिल किया जाता है। इसमें कौन कौन है? तो हम कहेंगे जीवन प्रत्याशा है, शिक्षा है और प्रति व्यक्ति आय इसमें शामिल किया जाता है। क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है, ध्यान दीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि, कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, प्रथम पंचवर्षीय योजना। जो इस सामुदायिक विकास कार्यक्रम के जो स्थापना किया गया था, शुरू किया गया था, उन्नीस सौ बावन में किया गया था। उस समय पंच प्रथम पंचवर्षीय योजना का काल था इक्यावन से छप्पन। और ये जो प्रथम पंचवर्षीय योजना क्वेश्चन पूछेगा किस मॉडल पर आधारित था, तो हम कहेंगे प्रथम था हेराड डोगर मॉडल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि आर्थिक दृष्टिकोण से विनिर्माण तथा बिजली निर्माण किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, द्वितीय क्षेत्र में आएगा। देखिए कृषि जो है प्राथमिक में आ जाएगा और ये सब विनिमय क्षेत्र और बिजली निर्माण ये द्वितीय में आ जाएगा। जबकि तृतीय की बात करेंगे तो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत सेवा कर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि संविधान सभा द्वारा गठित सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सरदार पटेल हो जाएगा। कौन हो जाएगा? सरदार पटेल हो जाएगा। हम बात करते हैं कि सरदार पटेल के अंतर्गत दो उप समिति का भी गठित हुआ था। जैसे में मूल अधिकार उप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो हम कहेंगे कि जे बी कृपलानी थे। लेकिन क्वेश्चन कहेगा कि अल्पसंख्यक उप समिति के तो एस सी मुखर्जी। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ये नहीं कह रहे हैं कि अल्पसंख्यक समिति के, अल्पसंख्यक समिति के कहेगा तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, लेकिन उप समिति की बात करेगा तो एस सी मुखर्जी। मूल अधिकार उप समिति की बात कर रहे हैं तो जे बी कृपलानी। तो इसका आंसर ये तो हो जाएगा सी, सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है उपराष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, अमेरिका। अमेरिका महाभियोग की प्रक्रिया भी अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है क्या कि विधायक विधायकों तथा सांसदों द्वारा ली जाने वाली शपथ या प्रतिज्ञा का प्रारूप किस अनुसूची में वर्णित है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तीसरी में वर्णित है। और भारतीय संविधान यानी कि कुल कितना अनुसूची है? तो बारह अनुसूची है। इसके अंतर्गत तीसरे में क्या है कि विधायक एवं संसद एवं मंत्री यानी कि मंत्रियों के द्वारा शपथ का प्रावधान है। किसमें है? तीसरी में है। शपथ का प्रावधान तीसरी में है। पहले यानी कि दूसरा में वेतन और तीसरा में क्या हो जाएगा? शपथ। पहले वेतन उठाएगा उसके बाद शपथ लेगा, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, याद रखने के लिए बोले। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि भारतीय नागरिकता को कितने तरीकों से समाप्त किया जा सकता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी तीन तरीके से। इसमें है कि भारत के नागरिकता यानी कि समाप्त करने का आप परित्याग द्वारा या पर्यवसान के द्वारा कर सकते हैं, या, या तो वंचित करना होगा, ये तीनों तरीका से आप कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन पूछेगा कि भारत के नागरिकता आप कितने तरीके से प्राप्त कर सकते हैं, तो प्राप्त आप पांच तरीका से कर सकते हैं। पहला जन्म से, दूसरा वंशानुगत से, तीसरा राज यानी कि रजिस्ट्रीकरण से, चौथा देशीकरण द्वारा, और पांचवा भारत के यानी कि भारत के जो राज्य क्षेत्र में मिल जाने से जो एरिया आएगा वो निवासी हो जाएगा, वो भी नागरिक नागरिक बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि किस संविधान संशोधन द्वारा छः से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराया गया है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, छियासीवां संविधान संशोधन। छियासीवां संविधान संशोधन की बात करेंगे तो 2002 में शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया। शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया, जिसके अनुसार छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दिया जाता है। और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि राष्ट्रीय स्मारकों, स्थानों तथा वस्तुओं के संरक्षण किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उनचास में। उनचास में सैंतालीस की बात करेंगे तो जो शराबबंदी होता है ना, ये सैंतालीस के अंतर्गत है। और अड़तालीस की बात करेंगे तो पशु यानी कि पशुपालन और पर्यावरण संबंधी इसमें अड़तालीस में वर्णित है। और पचास की बात करेंगे तो एक कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत के वर्तमान राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति अपने पद के अनुसार यानी कि कैमे नंबर यानी कि क्रम कैमा है ये पूछ रहा है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाए, उपराष्ट्र राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति अपने पद के अनुसार क्रम। तो वर्तमान में कैमा है तो हम कहेंगे, हम कहेंगे कि देखिए राष्ट्रपति जो है ना पंद्रहवा है और उपराष्ट्रपति है जो चौदहवा है, ए हो जाएगा, ठीक है, ए हो, ए हो जाएगा पंद्रह और चौदह हो जाएगा, पंद्रह और चौदह हो जाएगा, ऑप्शन इसमें नहीं दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लोकसभा उपाध्यक्ष को। किसे सौंपता है? लोकसभा उपाध्यक्ष को।
और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि भारत के किसी राज्य को विशेष राज्य का दर्जा किस फार्मूले के आधार पर दिया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गाडगिल फार्मूले के आधार पर। किस फार्मूले के आधार पर? गाडगिल फार्मूले के आधार पर। और बात करेंगे वर्तमान में भारत में ग्यारह राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा भी मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि पंचायती करा है नेक्स्ट क्वेश्चन में कि अच्छा, थोड़ा कट रहा है, करा है क्वेश्चन में कि पंचायती राज संबंधित प्रमुख समितियां का मिलान गलत है, यानी कि कौन गलत है जो मिलान करना है। तो इसका जो हम मिलाते हैं मिलान, जैसे में हम बात करते हैं बलवंत राय मेहता संतावन सही है, अशोक मेहता सतहत्तर, बलवंत राय मेहता त्रिस्तरीय था, अशोक मेहता द्विस्तरीय था, ये सतहत्तर में सही है। और जे बी राव ये जो है पचासी में ये भी सही है। और एल यानी कि एल एम सिंघवी जो अट्ठासी दिया हुआ है यही गलत है। एल एम सिंघवी जो दिया हुआ है ये गलत है, ये होता है उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियासी होता है, उन्नीस सौ छियासी होता है। हम बात करेंगे कि देखिए भारत में पंचायती राज का सर्वप्रथम उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर जिला में किया था। और ये पंचायती राज के जो प्रमुख समिति में एल एम सिंघवी समिति है, इसका गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। अब की बार डबल स्टार जय आर एस एस जय बिहार। और ध्यान दीजिएगा जो सेट है आराम से ध्यानपूर्वक तैयारी कीजिए, और जो जब वैकेंसी आ जाएगा तो हम सीरियसली पूर्वक करेंट और ये सब का हम पूरा धाकड़ तरीके से सॉल्यूशन करेंगे। और मुझे पता है कि किस तरीके से रिजल्ट लिया जाता है, आपको तो पता होगा कि हम दो बार क्वालिफाई कर चुके हैं पीटी और मेंस, तो मुझे पता है कि किस ढंग से तैयारी करवाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, शिक्षा किस सूची के अंतर्गत आता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, समवर्ती सूची। किस सूची में? समवर्ती सूची में आ जाएगा। और बात करेंगे देखिए समवर्ती सूची अथी अभी जो तीनों सूची में जो विषय है, हम कहेंगे कि देखिए संघ सूची में कितना विषय है तो कहेंगे कि संघ सूची में भी सौ विषय है। राज्य सूची में कितना विषय है तो कहेंगे इकसठ है। समवर्ती सूची में विषय कहेगा तो बावन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि चीन के राष्ट्रीय खेल निम्नलिखित में से क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, टेबल टेनिस हो जाएगा। जबकि भूटान का राष्ट्रीय खेल तीरंदाजी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, भारत ने ओलंपिक में पहली बार स्वर्ण पदक कब जीता था? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर स्वर्ण पदक की बात कर रहा है ना, तो भारत ने ओलंपिक में पहली बार जो स्वर्ण पदक जीता था, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 1928 में नहीं जीता था जी, 1928 में जीता। तो इसका सही आंसर 1928 होगा, हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि वर्ष 2021 में कुल कितने नागरिकों को पद्म पुरस्कार दिया गया था। 2021 के बाद कर रहा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 119 को दिया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, और 121 को दिया गया था ना, जिसमें था कि सात गो पद्म विभूषण था, दस गो पद्म भूषण था और 102 गो पद्मश्री था। तो सात पद्म विभूषण, दस पद्म भूषण और 102 पद्मश्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि किसी जीवित शरीर के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहा जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? बी, नेक्रोसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नेक्रोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन सी पुरुषों में लिंग गुणसूत्रों के जोड़ों को दर्शाता है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एक्स और Y, X Y. Next question की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाशीय ऊर्जा किसमें परिवर्तित होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, रासायनिक ऊर्जा में प्रकाशित होता है। किसमें होता है? रासायनिक ऊर्जा में प्रकाशित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि ग्रीन अथी निम्नलिखित में कौन ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नाइट्रिक ऑक्साइड ग्रीन हाउस का यानी कि ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है ना। और ग्रीन हाउस गैस कौन है, तो हम कहेंगे कि देखिए जलवाष्प है, कार्बन डाइऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये सब ग्रीन हाउस गैस में आता है। तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कराया, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन सा जंतु स्तनपायी नहीं है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, शार्क। शार्क स्तनपायी नहीं है, बाकी चमगादड़, चूहा इस ये है। और शार्क की बात करेंगे तो इसमें एक भी हड्डी नहीं पाया जाता, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछेगा शार्क में कितने हड्डी, तो बोलना है नहीं हड्डी पाया जाता है, जीरो। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, मानव मस्तिष्क में कितने निलय, यानी कि इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चार कोष्ठ होता है। तो हम बताते हैं, देखिए जो भी स्तनधारी है, जो भी स्तनधारी है या तो जो भी पंछी है, इसमें यानी कि कह सकते हैं कि, लेकिन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन घुराया, क्वेश्चन पूछेगा कि कोष्ठ मनुष्य में कितने कोष्ठ हैं तो हम बोलेंगे चार हैं, और क्वेश्चन पूछेगा कि स्तनधारी में चार गो और पंछी में भी चार गो, लेकिन सरीसृप में और उभयचर में कोष्ठों की संख्या तीन होता है, और कोष्ठों की संख्या कितना होता है, तीन होता है। मानव मस्तिष्क में नी, निलय होते हैं तो इसमें हो जाएगा कितना, निलय की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। ऐसे देखिए ऊपर वाला को अलिंद बोलते हैं दो को, और नीचे दो को नील यानी कि निलय बोलते हैं, लेकिन मस्तिष्क में कितने निलय होते हैं तो इसमें चार गो हो जाएगा, दो पाँच सर्व निलय और दो हो जाएगा वो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा निम्नलिखित में से कौन मानव मूत्र का एक यानी कि असमान घटक है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एल्बुमिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एल्बुमिन हो जाएगा। हम मूत्र की बात करेंगे तो पंचानवे परसेंट जल होता है, दो परसेंट अनावश्यक लवण होता है, और दो दशमलव सिक्स यूरिया होता है, दशमलव दशमलव थ्री परसेंट यूरिक अम्ल होता है, और मूत्र का जो रंग पीला होता है यूरोक्रोम के कारण होता है, और मूत्र में एल्बुमिन क्या एल्बुमिन पाया जाता है, नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता है, यह समान घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मानव शरीर के सबसे बड़ा अंग कौन है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लीवर हो जाएगा। लीवर का वजन कहेंगे तो डेढ़ से दो के जी होता है। लीवर को कलेजा, यकृत, जिगर इसी को कहेंगे। और कोई भी व्यक्ति टॉक्सिन ये सब खाता है ना तो लीवर में ही संचित हो जाता है, और लीवर इसलिए कोई भी व्यक्ति जब मरता है ना तो उसका लीवर से ही चेक किया जाता है कि क्या कैसे ये मरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में चौसठ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कर रहा है कि वन दशमलव फाइव ओम के प्रतिरोध वाले प्रतिपथ यानी कि परिपथ में डेढ़ सौ वोल्ट लगाया जाता है तो प्रतिरोध द्वारा खर्च कुल शक्ति कितनी होगी, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पंद्रह हज़ार वाट हो जाएगा जब निकालिएगा तब। यानी कि आर दिया हुआ है वन दशमलव फाइव ओम, भी दिया हुआ है डेढ़ सौ वोल्ट, तो पी बराबर we square बटा आर कर लीजिएगा, आंसर आ जाएगा। पी बराबर क्या करेंगे, पी बराबर we square बटा आर कर लेंगे। भी जो दिया हुआ है करिए, भी कितना पंद्रह यानी कि डेढ़ सौ गुने, यहाँ पर नहीं हटेगा, यानी कि कह सकते हैं डेढ़ सौ गुने डेढ़ सौ, और फिर बटा में बटा में are they दीजिएगा, पंद्रह दे दीजिएगा, कैलकुलेशन कर लीजिएगा, आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पानी के बूंद का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का क्या कारण है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, नहीं चिपकने का क्या कारण है? चिपकेगा तो असंजक बल और नहीं चिपकेगा तो ससंजक बल। क्या क्वेश्चन क्या कर रहा है? तैल पर नहीं चिपकेगा किसके कारण? तो असंजक बल के, ससंजक चिपकता तो है असंजक बल के कारण, नहीं चिपकता है ससंजक बल के कारण। तो इसका सही आंसर असंजक बल ही माना जाएगा, काहे कि इसके में जो ससंजक बल कम हो जाएगा। इसका मान लीजिए ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ऐसे बोर्ड वोर्ड पर जब लिखेगा ना तो जो लिखाता है असंजक बल के ही कारण लिखाता है, या तो आप दीवार को पेंट कीजिएगा ना वो चिपकेगा असंजक बल के ही कारण। तुल्यंकारी उपग्रह का परिक्रमण अवधि कितनी होती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, चौबीस घंटा का होता है। कितना होता है? चौबीस घंटा का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, करा है क्या कि पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसका आवर्त काल पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बढ़ेगा। क्या होगा? बढ़ेगा। क्या होगा? बढ़ेगा। यानी कि कहेगा पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाएंगे तो उसका आवर्त काल पर क्या पड़े, प्रभाव पड़ेगा? तो कहेंगे बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि एक्स किरणें किस प्रकार का तरंग है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विद्युत चुंबकीय तरंग है। कैसा है? विद्युत चुंबकीय तरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है क्या करा कि जब किसी वस्तु को दो समानांतर दर यानी कि समतल दर्पणों के बीच रखा जाता है तो बने प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। क्या होगा? अनंत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, होता क्या है जी? देखिए यदि दो समतल दर्पण के एक दूसरे समानांतर रखिएगा ना तो इसके जो बीच जो शून्य का अंश का कोण बनेगा, यानी कि जीरो डिग्री कोण बनेगा, जिसके कारण दर्पण के बीच रखे प्रतिबिंब अनंत प्रतिबिंब दिखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा वर्धांता नामक रोग किसके प्रयोग से दूर किया जाता है? तो याद रखिएगा वर्धांतर कभी यानी कि दूर नहीं किया जा सकता है, जिसको आप कलर ब्लाइंडेड करते हैं। इसमें लाल और हरा में रंग में डिफरेंट होता है, लाल हरा दिखेगा, हरा लाल की तरह दिखेगा, तो कलर ब्लाइंडेड है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये कहेंगे कि अनुवांशिक रोग है जो पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता है और इसका जो वाहक होते हैं माता जी होते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक निष्क्रिय गैस का उदाहरण है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आर्गन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि आतिशबाजी में हरा रंग, आतिशबाजी में हरा रंग किसके कारण दिखाई पड़ता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। लाल रंग की बात करेगा स्ट्रांसियम, लाल रंग की बात करेगा स्ट्रांसियम, पीला रंग की बात करेगा तो सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में किसे विलयन भी कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, समांगी मिश्रण। क्या हो जाएगा? समांगी मिश्रण को विलयन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि एल्युमिनियम को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जा सकता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विद्युत अपघट्य द्वारा शुद्ध किया जाता है। एल्युमिनियम की बात करेंगे तो इसका जो अयस्क है, बॉक्साइड है, कोरंडम है, कार्योलाइट है, ये सब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि निम्नलिखित में कौन वायु प्रदूषक का मॉनिटर करता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लाइकेन। जिस एरिया में यानी कि प्रदूषण रहेगा लाइकेन नहीं उगेगा, और लाइकेन कवक और शैवाल का यानी कवक और शैवाल मिलेगा तो लाइकेन का निर्माण होगा। और ये सहजीवता का यानी कि क्या कह सकते हैं, सहजीवता का गुण दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या रहा है क्या, टर्न अराउंड इंडिया 2020 सिरमोटिंग पास्ट लीगेसी पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, आर पी गुप्ता हो जाएगा। कौन हो जाएगा? आर पी गुप्ता हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य ने नॉलेज मिशन नामक एक डिजिटल प्लेटफॉर्म का लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? केरल हो जाएगा। कौन हो जाएगा? केरल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा है, ओलंपिक टिकट पाने वाली पहली भारतीय तलवारबाज कौन बनी है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भवानी देवी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? भवानी देवी हो जाएगा। भवानी देवी की बात करेंगे तो ये तमिलनाडु के रहने वाली है। ओलंपिक में भाग लेने वाली पहली महिला तलवारबाज बन गई है। ये टोक्यो ओलंपिक में क्वालिफाई किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है कि हाल ही में भारत का पहला केंद्रीकृत एसी रेलवे टर्मिनल कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बंगलुरु में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य में नाव पुस्तकालय खोलने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पश्चिम बंगाल है जो नाव पुस्तकालय की खो यानी कि खोल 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 दिया गया है।
यानी कि आप कह सकते हैं कि इसमें आप बोटिंग कीजिएगा और किताब पढ़िएगा, मज़ा लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात है क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है कि सार्वजनिक स्थानों पर, सार्वजनिक स्थानों पर यानी कि क्या करा, सार्वजनिक स्थानों पर पूर्ण चेहरा ढकने पर प्रतिबंध लगाने हेतु किस राष्ट्र ने मतदान किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, स्विट्जरलैंड हो जाएगा। कौन हो जाएगा? स्विट्जरलैंड हो जाएगा, यानी कि स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि वर्ष 2021 में डस्टलिक सेकेंड सैन्य अभ्यास का आयोजन किन दो देश के मध्य किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, भारत और उज्बेकिस्तान हो जाएगा, भारत और उज्बेकिस्तान हो जाएगा। डस्टलिक सेकेंड का जो अभ्यास हुआ था रानीखेत उत्तराखंड में किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि देखिए भारत के शहतूत बांध का निर्माण के लिए किस देश के साथ समझौता किया गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अफगानिस्तान के साथ समझौता किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सलमा को सहतूत पसंद है, यानी कि सलमा बांध भी और सहतूत बांध भी कहाँ है? अफगानिस्तान में। तिरानवेवा अकादमी पुरस्कार के लिए लाइव एक्शन श्रेणी में शीर्ष दस लघु फिल्मों के बीच में किस भारतीय लघु फिल्म को चुना गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बिट्टू को चुना गया है। किसको? बिट्टू को चुना गया है। कहेंगे कि भारतीय लघु फिल्म बिट्टू को लाइव एक्शन में यानी कि तिरानवे अकादमी पुरस्कार से चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा करा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में बीपीसीएल के यानी कि प्रोपलिन व्युत्पन्न पेट्रोकेमिकल परियोजना का उद्घाटन किया था? इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केरल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नए महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, डॉक्टर अजय माथुर हो जाएगा, डॉक्टर अजय माथुर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग 2021 के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा सैन्य क्षमता किस देश के पास है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अमेरिका हो जाएगा, America, America, America. Next question की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कह रहा है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ वो एम ओ यू की मंजूरी प्रदान किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उज्बेकिस्तान हो जाएगा। यानी कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और उज्बेकिस्तान के बीच ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए सहमति मंजूरी दिया है और क्या किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो क्या करा है कि हुनर हाट 2021 का आयोजन लखनऊ में किया गया, इसका थीम क्या था? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि vocal for local, vocal for local.
2021 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भी किस प्रसिद्ध लेखक या लेखिका को तीसवा सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया था? इसका सही answer option number C doctor Sharan Kumar Limbale, Sharan Kumar Limbale, Sharan Kumar Limbale. और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, और क्या कर रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियान के प्रथम चरण की शुरुआत भारत में कब की गई? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 16 जनवरी 2021, 16 जनवरी 2021 को किया गया। और जो भारत का पहले टीकाकरण अभियान पहले चरण की यानी शुरुआत 16 जनवरी 2021, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, next question, next question, next question कर रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा देश जी सेवन दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी करेगा? नहीं किया, कर दिया, किया। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ब्रिटेन। 2021 में ब्रिटेन किया है, ठीक है। और हम 2022 की बात करेंगे तो 2022 में कौन किया? तो कहेंगे जर्मनी किया। कौन किया? जर्मनी किया। और जी ट्वेंटी की बात करेंगे, जी ट्वेंटी की तो 2021 में इटली किया, 22 में इंडोनेशिया करेगा, 23 में अपना प्यारा भारत करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा एक ज्ञान मित्र ऐप किस केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा जारी किया गया? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, दादर नगर हवेली एवं दमन दीव। दादर नगर हवेली एवं दमन दीव। इसमें क्या है ना कि लोन यानी कि ऑनलाइन शिक्षा के लिए किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बातें करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैथ है, और मैथ हम बहुत सारे वीडियो लोड किए हैं मैथ के, यदि आप नहीं देखें तो देखिए, समझ में हंड्रेड परसेंट आएगा। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत का स्थान क्या है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा, केंद्रीय बजट 2021-22 के अनुसार भारत में कितने नए सैनिक स्कूल खोलने की घोषणा की गई? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, ये सब मैथ तो हम चटनी है, क्या है? चटनी, सिंपल है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा यानी कि छियानवे का बी, निकालिएगा तो सात सौ बत्तीस हो जाएगा। इसमें देखिए हम डायरेक्ट निकाल नहीं सकते हैं, डायरेक्ट जब भी निकालेंगे डायरेक्ट लाइव वीडियो में निकाल के बताएंगे। इसमें स्पेस उतना दिखता नहीं है। एक भी हम आंसर डायरेक्ट बता देते हैं। संतानवे का जो आंसर आएगा आप निकालिए, आंसर आएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अंठानवे के आंसर आएगा, अंठानवे का आंसर कौन आएगा, अंठानवे का एक आएगा, एक एक चार सौ। निन्यानवे की बात करेंगे तो निन्यानवे की बात करेंगे तो निन्यानवे के आंसर कौन आएगा, निन्यानवे के जो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा, आठ महीना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में दसवां सॉरी सौवां, सौवां एवं लास्ट माह कहेंगे कि सौवां का जो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा। मैथ पाँच मैथ पिछले वाले यानी कि प्रीलिम्स में पूछा था, तो पांच क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो आज बार वीडियो इतना ही रहने देते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और थोड़ा सा सब्सक्राइब बढ़ाइए ताकि चैनल मोनेटाइज हो जाए। तो आपको दरोगा की बहाली आते आते हम डायरेक्ट वीडियो Bihar Daroga के लिए ग्रुपिंग डिस्कशन बैच का लाइव दिखा सके। तो इसके कोई ऐसे देखिए जो डिस्कशन करेंगे किसी भी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ दरोगा, जो ल्यूसेंट है उस बुक को हम पूरा डिस्कशन करेंगे और करेंट का डिस्कशन करेंगे। तो इसके साथ ही वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।